Hello friends, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे चैनल Duniyadari idea for life में। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आपने APY मतलब Atal Pension Yojana में इन्वेस्ट किया है और अभी तक आपको PRAN card मतलब permanent retirement number card नहीं मिला है, तो कैसे आप APY PRAN card को अप्लाई कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। और इसकी टोटल फीस तिरपन रुपया उनतालीस पैसे होगी, जिसमें जीएसटी इंक्लूड होगा। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले और इस बेल आइकन को भी दबा दे ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। क्योंकि फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही छोटे-छोटे इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूं। तो चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आपको डेस्कटॉप या मोबाइल के ब्राउज़र में जाना है और सर्च करना है NPS और इंटर कर देना है। इंटर करने के बाद दोस्तों, जो सर्च में आपको फर्स्ट ऑप्शन शो होगा, ध्यान से देखिएगा, E N P S national pension system N S D L, इस पर आपको क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपके सामने नेशनल पेंशन सिस्टम की जो वेबसाइट का मेन पेज है खुलकर आ जाएगा। इसमें आप देखेंगे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। पहला ऑप्शन देखिए यहाँ पर शो हो रहा है नेशनल पेंशन सिस्टम और सेकंड ऑप्शन दिख रहा है Atal Pension Yojana. जी हाँ दोस्तों, इस पर हमें क्लिक करना है और आगे बढ़ना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, आपको देखिए फर्स्ट आपको यहाँ पर शो होगा instruction for print APY PRAN card, मतलब यहाँ पर सब लिखा हुआ है कि कैसे आपको फॉलो करके APY PRAN card को प्रिंट के लिए अप्लाई करना है। और दूसरा यहाँ पर दिया है ऑप्शन देखिए दोस्तों, print APY PRAN card, मतलब यहाँ पर आप जाके प्रोसीड कर सकते हैं। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए शो हो रहा है print APY PRAN card और नीचे देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है permanent retirement account number, तो जो आपका PRAN नंबर है उसे यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो चलिए मैं टाइप कर लेता हूँ। PRAN नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों नीचे पूछा जा रहा है डेट ऑफ बर्थ, तो चलिए मैं यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप कर लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ टाइप करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन आएंगे। एक तो आएगा न्यू PRAN card रिक्वेस्ट, दूसरा है रीडिस्पैच ऑफ PRAN card और तीसरा है व्यू रिक्वेस्ट स्टेटस। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मेरा वीडियो है PRAN card अप्लाई करना, तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन है न्यू PRAN card रिक्वेस्ट, तो इस पर ऑलरेडी टिक है। उसके बाद हमें आगे बढ़ना है। देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है ऐड एंड इंटर कैप्चा, तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है सिक्सटी नाइन प्लस नाइन, तो इसका टोटल यहाँ पर आपको टाइप करना है।
तो चलिए मैंने टाइप कर लिया, ये हो गया आंसर। उसके बाद देखिए नीचे पूछा जा रहा है वेरीफाई PRAN, तो जो PRAN नंबर आपने टाइप किया उसे वेरीफाई करना। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ। वेरीफाई PRAN पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए मैसेज आ रहा है ओटीपी का। तो आप जब इस सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। तो चलिए मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आ रहा है OTP send successfully to register mobile number. जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी चले जाएगा। तो चलिए मैं, मुझे आ चुका है ओटीपी, तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए सबमिट ऑप्शन है और रीजनरेट ओटीपी का ऑप्शन है। अगर ओटीपी नहीं आएगा तो आपको रीजनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है, लेकिन मुझे ओटीपी आ चुका है तो चलिए मैं सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए जो सब्सक्राइबर PRAN है उसका नंबर शो होगा, सब्सक्राइबर का नाम शो होगा। देखिए नीचे दोस्तों एड्रेस कंफर्मेशन का ऑप्शन आ रहा है, the PRAN card will be delivered at below address. तो नीचे देखिए जो एड्रेस है आपको कंफर्म करना है। एड्रेस कंफर्म करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए नीचे क्लिक करना है कि ये एड्रेस प्रॉपर है। तो यहाँ पर चलिए मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया था, PRAN card का प्रिंटिंग चार्जेस 45.25 मतलब पैंतालीस रुपया पच्चीस पैसा और उस पर जीएसटी लग रहा है आठ रुपया चौदह पैसा। टोटल है अमाउंट तीन पर रुपया उनतालीस पैसा आपको लगेगा। तो आपको दो ऑप्शन दिया जा रहा है, पेमेंट गेटवे ऑप्शन है, एक तो बिल डेस्क है और एक एक्सिस पे यूपीआई। तो आप दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं एक्सिस पे यूपीआई चूज़ करता हूँ। ऑप्शन चूज़ करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक डिक्लेरेशन बाय सब्सक्राइबर, तो ये ये मैसेज है, इसे रीड करना है और यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ही आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन आगे बढ़ने दिया जाएगा। तो चलिए मैं मेक पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों पेमेंट गेटवे चार्जेस, यहाँ पर लैंग्वेज पूछा जा रहा है इंग्लिश हिंदी, तो जो भी आप सिलेक्ट करना चाहते कर सकते हैं। यहाँ पर सब डिटेल्स दी हुई हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए दिया जा रहा है प्रोसीड करने के लिए, तो चलिए मैं प्रोसीड करके आगे बढ़ता हूँ। प्रोसीड करने के बाद दोस्तों देखिए यूपीआई पेमेंट फाइल ओपन हो चुकी है और यहाँ पर देखिए पूछा जा रहा है इंटर वर्चुअल पेमेंट एड्रेस। जैसे कि मैंने यूपीआई सिलेक्ट किया है, तो चलिए मैं अपना यूपीआई यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। यूपीआई टाइप करने के बाद फ्रेंड्स आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद दोस्तों जो आपका यूपीआई है उस पर एक मैसेज जाएगा, वहाँ से आपको पेमेंट कर देना है। तो चलिए मैं अपना पेमेंट डन करता हूँ। फ्रेंड्स पेमेंट डन करने के बाद देखिए मुझे यहाँ पर शो हो रहा है direct receipt of payment confirmation new PAN card request, और यहाँ पर देखिए पेमेंट डिटेल आ चुकी है, name of the subscriber, permanent retirement account number, net amount, new PAN card request और सारी बैंकिंग डिटेल्स और सक्सेसफुल। इसे दोस्तों इस प्रिंट को आप सेव कर सकते हैं या तो प्रिंट देकर आपके पास रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कितना आसान है अपना APY PRAN card apply करना। तो फ्रेंड्स, फिर मिलूँगा ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार एंड गुड बाय।